हेलो फ्रेंड्स, अब हम एक और प्रोग्राम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। हमारे पास दो एरे हैं, ठीक है, एरे 1 एंड एरे 2। हमें क्या करना है, जो एरे 2 की जितनी भी वैल्यूज हैं उनका काउंट हमें फाइंड करना है एरे 1 में। कि एरे 1 का मान लीजिए 2 है, वो एरे 2 में जो 2 है वो एरे 1 में कितनी बार आ रहा है। यहाँ पे आउटपुट देखिए हमें किस तरह से लाना है। ये जो पहली वैल्यू कोलन से पहली की वैल्यू होगी, ये एरे 1 के सारी वैल्यूज हैं 2 3 4 5 6, और कोलन के बाद की जो वैल्यू है ये है कि कितनी बार ये वैल्यू रिपीट हो रही है एरे 1 में, एरे 2 की वैल्यू कितनी बार रिपीट हो रही है एरे 1 में, ठीक है, उनका काउंट है। जैसे 2 जो है रिपीट हो रही है इसमें एरे 1 में नहीं हो रही है, तो 2 :0। 3 वैल्यू जो है यहाँ पे रिपीट हो रही है क्या एरे 1 में? यस, वन टाइम हो रही है, तो 3 :1। 4 वैल्यू एरे 2 की फोर्थ वैल्यू जो है ये रिपीट हो रही है एरे 1 में या दो बार हो रही है, तो उसे 4 :2। और 5 जो रिपीट हो रही है एरे 2 की 5 वैल्यू जो है यहाँ पे ये रिपीट हो रही है, हाँ 3 बार रिपीट हो रही है एरे 1 में, तो 3 :5 :3। और 6 वैल्यू जो है ये 6 वैल्यू एरे 2 की ये कितनी बार रिपीट हो रही है, एक बार आ रही है, तो 6 :1, इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से हमें आउटपुट लाना है, तो उसको देखते हैं। मैंने पहले ही बताया आपको कि मैप और जो रिड्यूस और फिल्टर, इन फंक्शन को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, इंटरव्यू में ये पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ, एरे 3 लेता हूँ और एरे 1 में मैप फंक्शन लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एरे 2 लिया, एरे 2 से लिया है मैंने मैप फंक्शन, तो यहाँ पे वैल्यू 2 ले लेता हूँ, ठीक। और यहाँ पे एक एरो फंक्शन से, अब यहाँ पे क्या करता हूं मैं, लेट टोटल ले लेता हूँ, टोटल कितने हो रहे हैं। तो यहाँ पे आइटम 1 से अब मैं क्या करता हूँ, रिड्यूस से क्या करूंगा मैं कि मुझे इनका काउंट निकालना है कि ये जो वैल्यू मुझे एरे 2 से जो वैल्यू आ रही है, ये वैल्यू 2 ये एरे 1 में कितनी बार आ रही है, ठीक है। इसके लिए रिड्यूस मैं यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ काउंट और यहाँ पे ले लेता हूँ वैल्यू 1, जो एरे 1 की वैल्यू 1 है, ठीक है। और काउंट की मुझे जो वैल्यू लेनी है वो मैं यहाँ पे 0 ले लेता हूँ इनिशियल में, ठीक। अब यहाँ पे कंडीशन लेता हूँ, if value 2 equal to equal to value 1, तो काउंट क्या हो जाएगा हमारा, प्लस प्लस, ठीक है। यही तो है कि अगर वैल्यू 2 यानी कि एरे 2 की वैल्यू यहाँ पे जो वैल्यू है ये अगर एरे 1 की वैल्यू से मैच कर रही है तो काउंट तभी तो इंक्रीज होगा कि कितने टाइम्स आ रही है, वरना जीरो ही रहेगा। तो यहाँ से रिटर्न कर देता हूं मैं क्या, काउंट, ठीक। अब यहाँ पे जाके हमें क्या फॉर्मेट बनाना पड़ेगा ये, ठीक है, एरे 2 की वैल्यू कोलन एरे 2 रिपीटेशन। तो ये मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, मैं रिटर्न किया और यहाँ पे मैं टेम्पलेट लिटरल ले लेता हूँ फॉर्मेट बनाने के लिए इस तरह से, और यहाँ पे मैंने लिया वैल्यू 2, ठीक है, फिर कोलन, और यहाँ पे मैं क्या ले रहा हूँ टोटल, जो ये वैल्यू 2 कितनी बार एरे 1 में है ये निकल के आ रहा है, ये ले लिया, ठीक है। अब मैं इसको कंसोल कराता हूँ, console.log, यहाँ पे ए प्रिंट हो गया है, हटाते हैं इसको, और यहाँ पे एरे 3, देखते हैं अब क्या आउटपुट आता है। Item 1 is not defined, item 1 मैंने यहाँ पे ले लिया जबकि एरे 1 आना था यहाँ पे, ठीक है। रिफ्रेश करते हैं, देखिए 2:0, 3:1, 4:2, 5:3, 6:1 ये था। तो इस तरह से हम ये प्रोग्राम को कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है ये जो मैंने दो इससे पिछला भी जो प्रोग्राम बताया और ये भी बताया, इससे आपकी प्रैक्टिस हो गई है मैप और रिड्यूस की, ठीक है। तो I hope अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.